बलेशर में पुलिस की प्रतार्ना से परेशान होकर पीडित ने शोशल मीडिया पर वीडियो वारल कर सीम से न्याय की गुहार लगाई थी पुलिस पर दबंगो से मिली भगत कर प्रतारित करने के साथ का पीडित ने कोत वाले पुलिस पर चोरी का आरूप लगा कर रातरी मे उससे वा उसके भाई को कई बार हिरासत में लेकर परिशान करने का भी गंभीर आरोप लगाया है इस मामले पर बड़ी अपडेट सामने आई है जिसमें पुलिस प्रशासन ने इस पूरे मामले की जानकारी दी है आईए दिखाते हैं आपको हमारे समधाता प्रदी पंडिट के रिपोर्ट आज दिनान 31-2024 को सोचल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें एक व्यक्ति के द्वारा थाना सिकंदरबाद पुलिस पर आरोप लगाये जा रहे हैं उक्ति प्रकरण की जाजकर या तत्य प्रकाश में आया है कि थाना सिकंदरबाद पुलिस को वादी सुरेंद्र पुत्र प्रेम सिंग निवासी ग्राम प्राणगर ने एक लिखेत तहरीर दी थी जिसमें उसके ट्यूब वेल से इंवर्टर, बैटरी, स्टेबिलाइजर, चोरी होने के आरोप ट्यूब वेल के चौकिदार, कुल्दी, पुत्र, मुक्तियार पर लगाये गए थे उक्ति प्रकरण में थाना सिकंद्रबाद के द्वारा सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजिग्रत किया गया है वादी के आरोपों से बचने के लिए उप्रोक्त नामिक रिक्ति के द्वारा एस प्रकार के आरोप लगाये जा रहे हैं पुलिस के द्वारा साख संक्लन कर आगे की विदिक कारवई की जा रही है